क्या आपके चेरे पे बहुत ज़्यादा पिंगुटेशन की प्रॉब्लम है आपके चेरे पे बिल्कुल भी निखार नहीं है आपके चेरे पे बहुत ज़्यादा रिंकल्स की प्रॉब्लम है आपका जो इसके टोन है बिल्कुल भी इवन नहीं है तो ये वीडियो आप सभी क को लाइक करें वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना हेलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप साब आप सब लोग ठीक होंगे दोस्तों आज जो हों प्रेमिंडी में आप सभी के साथ शेयर कर रहे हूं आपकी चेहरे पर कितनी भी पुरानी से पुरानी जहाईयां है आपको बहुत ज़्यादा पिंग्विटेशन की प्रॉब्लम है जो आपका इस्किन टोन है बिल्कुल भी इवन नहीं है तो इस सब को ठीक करने का आज मैं आपको इतना बहतरीन उपाय बताने जारी हूं बस आपको मेरे बताए अनुसार अपने इस्किन की के सब मेरे जारदे किए और बहुत ज़िए तो आरे हम इंगो इस यह आपको बताओंगी है यह आपको ने के सब बनाने के लिए आपको चाहिए लेमन जूus यहाँ पे मैं आधा चमस लोगी lemon juice जितना आपने lemon juice लिया है उतना ही आपको लेना है टेमाटो पल्प अगर आपकी skin को lemon suit नहीं करता तो आप सिर्फ tomato ले सकते हो tomato नहीं करता तो आप इसके जगे सिर्फ नीवू ले सकते हो दोनों ही करते हैं तो आप दोनों ही ले सकते हो लेकिन दोनों की quantity आपको बरावर मातरा में रखनी है मेरी skin को ये दोनों ही suit करते हैं तो मैंने यहाँ पे दोनों लिये हैं लेने के बाद आपको इसमें डालना है honey यानि कि शहद शेहद की quantity आप एक चौथाई चमस ले सकते हो लेने के बाद आप इन दोनों को अच्छे से मिला दीजिए मिलाने के बाद आप आपका जो पैक है ये तैयार हो चुका है इसे मैं बताती हूँ आपको लगाने का सही तरीका क्या है ये इतना ज़्यादा एफेक्टिव है गई जाप मेरी वीडियो को पूरा देखना एंड तक देखना तभी आपको अपने पुराने से पुराने जाहियों से हमेसे अगले चुटकारा मिल पाएगा तो पैक मेरा हो चुका है तयार आप इसे लगाते हैं इसी लगाने का सही तरीका है सबसे पहले आपको अपने चेरे को अच्छे से साफ करना होगा मैं वीडियो बनाती हूँ तब अपने चेरे को अच्छे से साफ करके याती हूँ नहीं याती तो आप सभी के सामने में कर लेती हूँ तो चेरा मेरा साफ है चेरा साफ करने के बाद जो अपने पैक तयार किया है इसे आपको लेना है और अपने पूरे चेरे पे अच्छे से आपको एपलाई करना है कोई भी जगे आपकी बसनी नहीं चाहिए अगर आप चाहते हो इस पैक को अपने हिंट्स पे लगा सकते हो कि देली रोजना ही लगाना है क्योंकि आık के मेरे पास यह Content कि मैं हमें इसे रोजनाल लगा something कि एक गॉपे कोई पैक कैसा होता जिसके का यह मत लगा सकते हैं इसे पैक कुझ मैं आपको बिटामिन सी सीरम बताने जारी हूं इन दोनों को यूज करने के बाद आप देखोगे आपको बहुत ही जल्दी से अपने इन सारी ही प्रॉब्लम से हमें सकले छुटकरा मिल जाएगा बहुत ज़्यादा एफेक्टिवी रेमेडिय है और देखे मैं आपको एक डा पानी से प्रॉब्लम है जिससे हर कोई बहुत ज़्यादा प्रेशान हो जाता है उनको ठीकरना बहुत ज़्यादा मुस्किल होता है लेकिन मैं खुद गैरेंटी के साथ कहते हूं आप मेरी यह वीडियो देखने के बाद जो भी मैं आपको तीन स्टेप्स में बताने वाली जो आपने पल पिल लिया ता उसका जो च्हिलका है आप उसे लिली जिए और उससे हलकी हलकी हातों से अपने चैरी की मसाज कीजीए यह मसाज आपको कम से कम 2-3 मिड़ की लिए करनी है अगर आप किस नमी को टेुमाटर सुप निकरता आपने टेमाटर नहीं लिया आपने तो आप निवु àsø कर सकते हैं लिकिन निवु मसाज करने से क्षेवब accent करने से पहले आपको अनदर बीज होता है और से पहले वहार निकाले कि मसाज करने से अब करने के बाद आपको त Story करने बाद आप को आहिक को देखिए डेखिए पैक को Rép enorm लेना के बाद सबस्तिता पैक क्रते पैक को चेहरे पे लगने का थे चेहरण का यह मैं आप को थी आप अब मैं आपको एक ऐसे सीरम के बारे में बताने जा रही हूँ जो आपको पैक लगाने के बाद अपने चेरे पे एपलाई करना है मार्केट में आपको वैसे तो बहुत सारे बिटामिन सी सीरम मिल जाएंगे लेकिन वो बहुत ज़दा कोश्टली होते हैं और हर किसी के बजट में नहीं होते आज जो मैं आप सभी के साथ ही विटामिन C सीरम शेयर कर रही हूँ यह आपकी बजट में रहेगा बहुत ज़दा अच्छा है तो मैं आपको सज़ेस्ट करूँगी इससे आप एक वज़रू ट्राय करें इंडी अर्थ का विटामिन C सीरम है इसके क्या क्या वेनिफिट है इसके अंदर है विटामिन E, विटामिन C और ग्लूटा थियों यह जो सीरम है आपके चेरे की पिग्मिटेशन रिंकल्स को रिमूब करता है और आपकी इसके टॉन को दो से तीन सीड लाइट करने में आपक काफी ज़्यादा है अगर आप इस सीरम को मेरे बताए नुसर और रोजाना अपने चेरे पे लगाओगे तो मैं नेश्रल और सेफ है इसके अंदर पैराविन सिलिकोन नहीं है 100% वेजेटेरियन है आपको ग्लास बोटल में मिलेगा इसे रखने का सही तरीका है आपको इसे सनलाइट में नहीं रखना है आप इसे किसी भी डार्क जगह पर रख सकते हो इस सीरम की जो पैकेजिंग है आपको कुछ ऐसी मिलेगी इसकी जो कंसिस्टेंस यह विलकूर वाटर की जैसी आपको ऐसा लगेगा एकदम पानी जैसा जब आप इसे अपनी स्किन पर लिंक मैं दे दूंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में तो हुआ से आप इसे बाय कर सकते हो अब मैं आपको बताते हूं इस सीरम को लगाने का सही तरीका क्या है तो देखिए सबसे पहले आपको अपने चेहरे को अच्छे से साफ करना है तो मेरा जो चेहरा एकदम अच्छे स इसे लगा लीजिए हलकी हलकी हातों से आपको लगाना है ऐसा आपको डेली करना है जब डेली करोगे तभी आपको आपकी जहायों से छुड़कारा मिल पाएगा 98% natural है 72% organic है और 100% vegetarian है अगर आप इसे लेना चाहते हो तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा नीचे description में तो हुआ से आप इसे बाए कर सकते हो दोस्तों मैंने आपको दो step तो बता दिये एक तो आपको pack बना के अपने चेहरे पे रोजाना apply करना है पैक लगाने के बाद पैक को साफ करने के बाद आपको इस सीरम को लेके जिस तरीके से मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको रोजाना इसे अपने चेहरे पे ल लेने हैं एक आपको लेना है और एक आपको लेना है लेमन और इन तीनों ही चीजों को अगर आप अपनी डाइट में लोगे तो आप देखोगे आपको बहुत ही जल्दी से अपने चेरे पे काफी हद तक बदलाब देखने को मिलेगा आज की वीडियो आप सभी को पसंद तो फटा-फट से वीडियो को लाइक कर दीजे क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो मेरी वीडियो को लाइक करे बगेरी आप चले जाते हो तो वीडियो को लाइक करके जाना अब आप से मुलाकात होगी कल यानिकी नई वीडियो के साथ नई विलोग के साथ अभ बाइ बाइ